Sealed का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Sealed का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो जिसे सील किया गया हो या जो सील किया गया हो उसे हम एडजेक्टिव के रूप में Sealed कह सकते हैं। इसके अलावा Sealed जो है वो सील का past tense और पास्ट पार्टिसिपल होता है, यानी कि सील की ही सेकंड और थर्ड फॉर्म होती है Sealed. और सील का अर्थ होता है मोहर लगाना, मोहर बंद करना, छाप लगाना, सुनिश्चित करना, चिपकाना, बंद करना, बंद कर देना, ठप्पा लगाना, निर्णय करना, दृढ़ करना या फैसला करना। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि यह मेरे लिए एक बंद किताब है तो आप कहेंगे it's a sealed book to me, it's a sealed book to me. या अगर आप ये कहना चाहें कि यह खिड़की सील बंद थी या इस खिड़की को जो है बिल्कुल बंद कर दिया गया था, तो आप कहेंगे the window was sealed shut, the window was sealed shut. या अगर आप ये कहना चाहें कि अनुबंध पहले से ही हस्ताक्षरित और मोहरबंद है, मोहरबंद का मतलब होता है जिस पर मोहर लगाई गई हो, तो आप कहेंगे the contracts are already signed and sealed, the contracts are already signed and sealed.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।